महिश पब्लिक प्राइमरी विंग में कृष्ण जन मौचव 18 अगस्त को कारिक्रम का आयोजन किया गया। इस उपलक्षपर बड़ी सुंदर्व मनमोहक जाग्यों को दर्शाया गया। इस अफसर पर समीती के समाने संग्रक्षक देवकरन कगड़ अधिक्षोम प्रकाश नारायनीवाल सचीव राजींद्र कचोलिया कोशादेक्ष राजेश भायती संस्ता प्रभारी दिनेश शारदा संचालक सदस्य चंद्रप्रकाश कालिय उपस्तित थे। पीजी से यूकेजी के चात्रों ने कानहा, नंद बाबा, राधा वासुदेव, बलराम, ग्वाला और गोपियों के किरदार में बहुती अविश्वसनी अभिने किया। इन जाक्यों में क्रिश्ण जन्मोटसव, बाल लीला, माखंचो, रास लीला, आधी के द्रश्यों को बड़ा ही सुन्दा रूप से दर्शाया गया। चात्रों को अभिने देखकर हमें ऐसा प्रतीत हो रहा है कि मानो हम गोकुल में विचरन कर रहे हो। समीती की सदस्यों ने कहा कि चात्रों की सुन्दर अभिनेवे जाक्यों को देखकर हमें क्रिश्ण की लीला के जीवन दर्शन हो गये। तदा इस कारे करम में बच्चों को यह संदेश मिला कि हमेशा हमें प्रैतनशील रहना चाहिए। हमें बिना फल की इच्छा के कर्म करते रहना चाहिए। अन्मे प्रसाद वितरन करने के साथ ही इस कारे करम का समापन किया गया। हमें प्रादा चाहिप प्रादार्शन पॉब 살का में प्रैप खीवी इस कारे किया को भीला कर्म दया, रहां एा फिर जहांoं था? किया कर्फ़ला की इस कारे कैसे का़ scroll刃 तन हमें जहां हमें साथ हमें में गले रहना हम पीला करो थाद। नमस्कार आज सम्पेस प्रैम्डी विंग में कृष्ट जनमोत्सव का आयोजन किया गया इस कारिक्रम में नर्सरी से लेके यूगे जी के छत्रों ने भाग लिया जांकिया बनाए गही थी जहां पर बच्चे कृष्ट जी का देवकी वासुदेव नंद के किरदारों में आये और गोवर्धन परवत, कृष्ट जन्म, शेशनाग, गोकुल धाम और गोकुल की रासलीला, कृष्ण की रासलीला का वर्णन किया गया अलग अलग जहांकियों के द्वारा उसके बाद में हम लोगों ने बड़े बच्चों के लिए, पीसरी से पांचवी तक के बच्चों के लिए, मटकी फोड, हांडी फोड प्रतियोगी तक आयोजन कराया गया, जहां पे बच्चों ने बहुती उत्सावर तक पाटिसिपेट किया साथ में ग्रेड वन एंटू के बच्चों ने कृष्ण लीलाओं पे, राधा पे डांसेस किये, पूम्स बोली तो इस तरह से आज पूरे विध्याले के प्रांगण में एक उत्सफ का महूल था, जहां पे बच्चों ने कृष्ण के पूरी जिन्द्गी का जीवन दर्शिन किया इससे हमें ये कारिकरम में हम लोग गही सब्सक्राइब देना चाहते थे, कि हर त्योहार महतकूर्ण होता है, तो जो भी त्योहार होता है मैं मनाना चाहिए, और क्रिश्ण की जीवन से बच्चों ने ये सीख लिए कि जीवन में कोई भी बाधा आये, घबराना नहीं चाह झाल